नमस्कार साथियों, जैसा कि जेपीएससी की मुख्य परीक्षा में कुल छः पेपर होंगे, तो छः पेपर में हम इस वीडियो में पेपर थ्री की चर्चा करेंगे, उसके सिलेबस और स्ट्रेटेजी की बात करेंगे और बात करेंगे कि प्रश्न पत्र किस प्रकार से होंगे। अगर इन सभी बातों को आप ध्यान से समझते हैं तो आपके लिए इस पेपर की तैयारी करना काफ़ी आसान साबित होगा। आपको बता दें कि पेपर थ्री कुल दो सौ अंकों का होगा। पेपर थ्री कुल दो सौ अंकों का होगा और इसके लिए आपको कुल तीन घंटे का समय दिया जाएगा। तीन घंटे का समय दिया जाएगा। जैसा कि आपको पता होगा कि छः पेपर के लिए आपको कुल तीन घंटे का ही समय दिया जाएगा। हर प्रत्येक पेपर तीन तीन घंटे का होगा। तो जो दो सौ अंकों का यह पेपर होगा उसमें आपको बता दें कि इतिहास और भूगोल से प्रश्न पूछे जाएंगे। इतिहास आपका सौ अंक का होगा, जबकि भूगोल भी आपका सौ अंक का होगा, यानी कि सौ सौ अंक इतिहास और भूगोल से आपके पूछे जाएंगे। कुल यह पेपर दो सौ अंकों का होगा। तो चलिए अब देखते हैं कि इस पेपर के प्रश्न का प्रारूप यानी कि पैटर्न कैसा होगा और किस किस सेक्शन से प्रश्न रहेंगे और किस प्रकार से रहेंगे। सबसे पहले बात करते हैं इतिहास की, जिससे कि आपको सौ अंक के प्रश्न देखने को मिलेगा, जिसमें पहला प्रश्न आपको दस एमसीक्यू होगा। पहला प्रश्न में आपको दस एमसीक्यू प्रश्न देखने को मिलेगा। प्रत्येक प्रश्न दो अंक के होंगे, यानी कि कुल बीस अंक के प्रश्न होंगे। आपको बता दें कि ये दस एमसीक्यू प्रश्न आपके पूरे इतिहास के सिलेबस से होगा, आपके पूरे इतिहास के सिलेबस से होगा। आगे बात करते हैं, आगे आपको ऑप्शन लिखा हुआ मिलेगा कि किन्हीं दो प्रश्नों का उत्तर देना है। आपको किन्हीं दो प्रश्नों का उत्तर देना है और प्रश्न क्या होंगे। सेकंड प्रश्न होगा जो प्राचीन भारत के इतिहास से होगा, थर्ड प्रश्न होगा जो कि मध्यकालीन भारत के इतिहास से होगा, फोर्थ प्रश्न होगा जो कि आधुनिक भारत के इतिहास से होगा और फिफ्थ प्रश्न होगा जो कि झारखंड के इतिहास से होगा। इसमें से आपको केवल दो प्रश्नों का ही जवाब देना है। तो आप यह ध्यान दें, इसके लिए आपको डिटेल से आंसर लिखने लिखना होगा। प्रत्येक प्रश्न चालीस अंक का होगा। जो दो प्रश्न का जवाब देना उसमें से प्रत्येक प्रश्न चालीस अंक का होगा, यानी कि कुल अस्सी अंक हो गए। स्टार्टिंग के कुल बीस अंक और इसमें अस्सी अंक, यानी कि कुल सौ अंक हो गए। तो देखिए आप यहाँ अगर यहाँ पे ध्यान से नज़र डालिएगा तो देखिए कि आपको जो चार ऑप्शन मिल रहे हैं, प्राचीन भारत, मध्यकालीन भारत, आधुनिक भारत और झारखंड के इतिहास, झारखंड का इतिहास, इसमें से केवल आपको दो ही सेक्शन के प्रश्न बनाने हैं। इसमें से केवल आपको दो ही सेक्शन के प्रश्न बनाने हैं। मेरी बातों को ध्यान से सुनिए, केवल दो सेक्शन के प्रश्न बनाने हैं, यानी कि आपको मेंस की यानी कि आंसर राइटिंग यानी कि डिस्क्रिप्टिव दृष्टिकोण से केवल दो सेक्शन को तैयार करना है।
आप इनमें से कोई भी दो सेक्शन को तैयार कर सकते हैं और उस दो सेक्शन को इतने अच्छे से तैयार कीजिए कि उससे में डिस्क्रिप्टिव का प्रश्न आपका नहीं छूटे। और बाकी जो एमसीक्यू के दृष्टिकोण से तैयार कीजिए, बाकी सेक्शन को एमसीक्यू के दृष्टिकोण से तैयार कीजिए। तो इस प्रकार से आप इतिहास के सेक्शन को अच्छे तरह से तैयार कर सकते हैं। इस अगर आप दो सेक्शन को अच्छे से तैयार करते हैं तो आपके लिए सिलेबस ठीक आधा हो जाएगा। तो अगर आप स्ट्रेटेजी और स्मार्ट वर्क करते हैं तो आपको इतिहास का सिलेबस आधा लगेगा। और इसमें भी प्रत्येक सेक्शन का डिटेल सिलेबस है, आप सिलेबस को ज़रूर पढ़िए। जैसे प्राचीन भारत है तो कंप्लीट प्राचीन भारत पढ़ने बैठ जाइएगा तो आपके लिए वह नुकसानदेह साबित होगा। अगर आप सिलेबस के अनुरूप नहीं पढ़ते हैं तो आपकी तैयारी कठिन साबित होगी और उसका बेनिफिट भी आपको ज़्यादा नहीं मिलेगा। तो आप प्रत्येक सेक्शन के सिलेबस को देखिए, सेक्शन को सब सेक्शन में डिवाइड किया गया है। प्रत्येक से, सेक्शन के सिलेबस में आप देखेंगे टॉपिक दिए गए हैं और टॉपिक में क्या-क्या पढ़ना है वो भी दिया गया है। आप टॉपिक वाइज स्टडीज़ कीजिए, टॉपिक वाइज स्टडी कीजिए, आपके लिए काफ़ी बेनिफिट साबित होगा क्योंकि टॉपिक से ही प्रश्न आपको उठकर दिखेंगे। तो ये तो बात हुई प्रश्न पत्र के प्रारूप की। छात्रों के बीच संशय होता है कि वो कौन सी पुस्तक पढ़ें, तो एक इसमें हम बात जरूर कहेंगे कि आपके सिलेबस के अनुरूप, यानी कि जो सिलेबस आपका दिया गया है, प्रत्येक खंड का जो सिलेबस दिया गया है उसके अनुरूप जो पुस्तक आपको मिलता है। और यहाँ पे ध्यान रखिएगा कि 40 अंक का है, यानी कि हर एक टॉपिक को अच्छे से डिस्क्राइब और डीपली डिस्क्राइब किया गया पुस्तक आपको प्राप्त होता है, तो वह पुस्तक आपके लिए परफेक्ट होगा, आपके लिए सही होगा, बशर्ते कि आपको वह पुस्तक अच्छे से समझ में आए। ठीक है, तो दो बातों के ध्यान रखिए पुस्तक के चयन में कि वह आपके सिलेबस के अनुरूप हो, सीबीएस सिलेबस को पूरी तरह से फॉलो करता हो, या फिर आपका हर एक टॉपिक लगभग लगभग मिल जाता हो उसमें। तो अगर हम पूछा जाए तो अगर इस सभी सेक्शन के जो प्रचलित पुस्तक जो कि यूपीएससी या अन्य पीसीएस की तैयारी करने वाले छात्रों के बीच होते हैं तो हम बता देते हैं। प्राचीन भारत के लिए पुस्तक है आर एस शर्मा यानी रामशरण शर्मा, जो कि ऑल एन सी ई आर टी की पुस्तक है। इसे आप फॉलो कर सकते हैं, इसे आप सिलेबस को मिलाकर इसको अध्ययन कर सकते हैं। अगर बात की जाए मध्यकालीन भारत की, तो मध्यकालीन भारत के लिए आप सतीश चंद्र पुस्तक को फॉलो कर सकते हैं। इससे आप सिलेबस को मिलाकर इसके टॉपिक को पढ़ सकते हैं। बात करें आधुनिक भारत के लिए, तो आधुनिक भारत के लिए मेरे नज़र में स्पेक्ट्रम आपके लिए सबसे उपयुक्त साबित होगा। स्पेक्ट्रम से आपको लगभग लगभग सारे टॉपिक मिल ही जाएंगे और वह पुस्तक भी काफ़ी सिस्टमेटिक वे से है, तो वो आपके लिए परफेक्ट साबित होगा। बात करें झारखंड के इतिहास की, तो झारखंड के इतिहास के लिए कोई परफेक्ट पुस्तक तो नज़र में नहीं है। आप किसी कोचिंग के नोट्स को या फिर लूसेंट पुस्तक जो कि पूरी तरह से सिलेबस को फॉलो नहीं करता, मतलब कम, इतना कम पढ़ने से तो नहीं होगा। मनीष रंजन की पुस्तक जो कि इस पेपर के लिए स्पेशली निकाले गए हैं, हम उस पुस्तक को तो देखे नहीं, पर आप उसे देख सकते हैं।
अगला सेक्शन है भूगोल। भूगोल जिससे भी आपको कुल 100 अंक के प्रश्न पूछे जाएंगे। यह भी कमोवेश इतिहास के सेक्शन के जैसा ही रहेगा। जैसा कि आप देख सकते हैं, इतिहास और भूगोल के सेक्शन में लगभग सेम प्रकार से प्रश्न पत्र के प्रारूप है। पहला प्रश्न होगा 10 एमसीक्यू का, जिसमें कि प्रत्येक प्रश्न आपको 2 अंक के होंगे, तो कुल हो जाएगा 20 अंक। उसके बाद आपको लिखा मिलेगा कि किन्हीं दो प्रश्नों का उत्तर देना है, किन्हीं दो प्रश्नों का उत्तर देना है। तो इसमें 4 ऑप्शन होंगे आपके सामने, तो इनमें से किन्हीं दो प्रश्नों का उत्तर देना है। जैसे कि दूसरा होगा भौगोलिक भूगोल, सामान्य सिद्धांत। इन छोटी-छोटी बातों को भी आप गौर करेंगे। यहाँ पे भौगोलिक भूगोल यानी कि फिजिकल ज्योग्राफी की तो बात की जा रही है, मगर यहाँ पे सामान्य सिद्धांत की बात की जा रही है। सामान्य सिद्धांत को आपको ध्यान में रखना है। वो अगला ऑप्शन होगा भारत का भूगोल, भौतिक एवं मानव भूगोल। अगला ऑप्शन होगा भारत का भौतिक और मानव भूगोल। उसके बाद होगा भारत के प्राकृतिक संसाधन विकास और उपयोग, भारत के प्राकृतिक संसाधन विकास और उपयोग। अगला ऑप्शन होगा झारखंड का भूगोल और उसके संसाधन का उपयोग। तो इसी प्रकार से जिस प्रकार से हम आपके लिए बताएं कि हिस्ट्री का रणनीति आप बना रहे हैं, उसी प्रकार से आप भूगोल का भी रणनीति बनाइए और भूगोल को की दो सेक्शन को काफ़ी अच्छे से डिस्क्रिप्टिव के नज़रिए से तैयार कीजिए, जिसमें आपको लेखन करना है, यानी कि लंबे प्रश्न का जवाब देना, जो कि 40 अंक का प्रश्न होगा उसका जवाब देना है। तो आपको उसके सिलेबस को ध्यान से देखिए, जिस खंड के लिए आप तैयार करने वाले उसके सिलेबस को ध्यान से देखिए और उसके हर एक टॉपिक को अच्छे से डिटेल से पढ़िए। कम से कम 15-20 पेज हर एक टॉपिक से लिए टॉपिक से पढ़िए, तो आपका मेंस का परीक्षा काफ़ी अच्छे से तैयार होगा। अगर बात की जाए पुस्तक की, तो अगर पुस्तक के फिर से हम वही बात कहेंगे कि जो सिलेबस जो सिलेबस दिया गया है उससे आपका टॉपिक मिलता है और हम आपको वह पुस्तक अच्छे से समझ में आता है, आप समझ पाते हैं, तो आपके लिए वह पुस्तक उपयुक्त होगा। अगर बात की जाए ज्योग्राफी सेक्शन की, तो ज्योग्राफी सेक्शन के लिए मेरे नज़र में एनसीईआरटी काफ़ी बेस्ट पुस्तक है। एनसीईआरटी को आप ज़रूर से ज़रूर फॉलो कीजिए, क्योंकि एनसीईआरटी आपका बेस्ट तैयार करने के साथ साथ आपके सिलेबस को भी कवर कर रहा है, इसलिए एनसीईआरटी बेस्ट है। अगर एनसीईआरटी के अलावा अगर कोई टॉपिक आपको लगता है कि एनसीईआरटी में काफ़ी कम दिया गया है या फिर नहीं दिया गया है, तो आप महेश बर्नवाल की पुस्तक को से उस टॉपिक को पढ़ सकते हैं। महेश बर्नवाल की पुस्तक से उस टॉपिक को पढ़ सकते हैं, तो आपके लिए उपयुक्त होगा। यहाँ पे फिर से हम झारखंड के भूगोल और उसके संसाधन का उपयोग की बात की जाए तो इसके लिए आप किसी कोचिंग मटेरियल को देख सकते हैं या फिर आप मनीष रंजन जो कि इस पेपर के लिए दिया गया उसको देख सकते हैं। तो यह था पेपर 3 के बारे में चर्चा और उसके जितने भी इम्पोर्टेंट पॉइंट जो कि आपको जानने चाहिए और तैयारी किस प्रकार करनी चाहिए जो कि आपको जानना चाहिए, हम उन सभी बातों पर चर्चा की। आपको अगर यह वीडियो अच्छा लगा हो तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए जो कि इस पेपर की मेंस की तैयारी करने जा रहे हैं। और हमने कटऑफ का वीडियो तैयार किया है, अगर आपका उस कटऑफ के आसपास आता है तो आप मेंस की तैयारी में लग जाइए। और हमने ऑब्जेक्शन के लिए भी बताया था, तो आज अट्ठाईस अट्ठाईस तारीख है और आज आखिरी डेट है ऑब्जेक्शन का, तो जिन लोगों ने ऑब्जेक्शन नहीं किया है वो ऑब्जेक्शन कर सकते हैं। तो इस वीडियो को यहीं तक रखते हैं, धन्यवाद।